नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनीष राजपूत। स्वागत है आपका फिर से एक नई video में। दोस्तों आज की is video में हम बात करने वाले हैं कि zero balance account क्या होता है और zero balance account के क्या क्या फ़ायदे होते हैं और साथ ही उसके क्या क्या नुकसान होते हैं। पूरी वीडियो में इन्हीं तीन टॉपिक के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना और वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि किसी भी चीज़ के लिए आधा अधूरा ज्ञान हानिकारक होता है। तो इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखना, लास्ट तक देखना और साथ ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, क्योंकि मैं बैंक से जुड़ी प्रॉब्लम और गवर्नमेंट योजना के ऊपर वीडियो लेकर आता रहता हूं। तो इसलिए वीडियो को जल्दी से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को भी प्रेस कर लो। और साथ ही हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए, उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस लिंक पर क्लिक करके आप हमें फॉलो जल्दी से कर लीजिए। और वहीं पर आपको हमारे दूसरे यूट्यूब चैनल की लिंक भी मिल जाएगी, जहां पर आपको यूट्यूब से जुड़ी अपडेट के ऊपर वीडियो मिलती रहती है। तो जल्दी से उसे भी जाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो के मेन टॉपिक पर। दोस्तों देखो क्या होता है कि बैंक में आप कई तरीके के अकाउंट खोल सकते हैं, जैसे कि saving account, zero balance saving account, ये भी एक saving account के अंडर ही आ जाता है zero balance account भी, और एक करंट अकाउंट खोल सकते हैं और एक साथ ही ज्वाइंट अकाउंट भी खोल सकते हैं। तो दोस्तों आप इस तरीके के अकाउंट अपने बैंक में खोल सकते हैं। तो दोस्तों zero balance account से पहले मैं आपको बता देता हूं कि सेविंग अकाउंट्स और zero balance account में क्या डिफरेंस होता है। तो दोस्तों जो saving account होता है वो एक बचत खाता होता है, ठीक है, वो सिंपल बचत खाता होता है। जब आप किसी बैंक में अकाउंट खुलवाने जाते हो तो वहां पर आपको सबसे पहले saving account ही आपका खोल दिया जाता है, क्योंकि जो बैंक होता है वो आपको सारी सुविधा प्रदान करने की कोशिश करता है अपनी तरफ से। तो क्योंकि जो saving account है उसमें आपको सारी सुविधा मिल जाती है, मतलब सारी फैसिलिटी बैंक की मिल जाती है, जैसे कि नेट बैंकिंग, एटीएम कार्ड और जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन जिस तरीके से आप कर सकते हो यूपीआई पेमेंट्स के थ्रू, और साथ ही चेक बुक, साथ ही आपको काफ़ी तरीके की सुविधा इसमें देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों saving account में जो होता है कि एक चीज़ होती है कि आपको मिनिमम बैलेंस जो होता है वो आपको रखना पड़ता है। मतलब saving account जो होता है वो आपको कुछ मिनिमम बैलेंस के थ्रू खुलता है। जैसे कि आपका सरकारी बैंकों में किसी किसी बैंक में पाँच सौ रुपये से भी खुल जाता है, किसी किसी में हज़ार से भी खुल जाता है। अगर आप एटीएम कार्ड की सुविधा या जैसे नेट बैंकिंग वगैरह की सुविधा नहीं लेते हो तो आपका पाँच सौ रुपये से भी खुल जाता है। अगर ये चीज़ फैसिलिटी आप लेते हो तो आपका एक हज़ार से खुलता है। मतलब आपको मिनिमम बैलेंस जो है ना अपना इसमें मेंटेन रखना पड़ता है saving account में। और प्राइवेट बैंक में जो होता है saving account वो आपका पाँच हज़ार, दस हज़ार, मतलब उसकी काफ़ी कॉस्ट होती है। प्राइवेट बैंक में आपका ज़्यादा चार्ज लगता है, ज़्यादा मतलब मेंटेन बैलेंस जो आपको रखना पड़ता है वो पाँच हज़ार या दस हज़ार से आपकी अकाउंट ओपनिंग होती है। फिर आपको वो बैलेंस मिनिमम आपको अकाउंट में रखना पड़ता है। हालांकि उस बैलेंस को आप निकाल भी सकते हो ज़रूरत पड़ने पर, लेकिन उसको आपको एक टाइम होता है, उसका एक समय अंतराल होता है कि उस टाइम के अंदर अंदर आपको वो उसमें डालना ही रखना पड़ता है, वरना आपका जो अकाउंट है ना, अकाउंट का बैलेंस है वो माइनस में चला जाता है, फिर चार्ज पे चार्ज लगता जाता है। आप सोचते हो जब आप नेक्स्ट टाइम उसमें पैसे डालते हो आपके कट जाते हैं, आप सोचते हो कि पैसा कहाँ गया, तो वो जो होता है वो आपका चार्ज में काट लिया जाता है, क्योंकि आप अपना अकाउंट में मेंटेन बैलेंस नहीं रखते हो। अगर पाँच हज़ार से अकाउंट खुला हुआ है तो आपको पाँच हज़ार उसमें रखने ही रखने हैं। एक महीने के अंदर अंदर आपको उसमें पाँच हज़ार अपने रखने हैं। जैसे सपोज़ आपने पाँच हज़ार रुपये उसमें आपने अकाउंट से खोला, उसमें आपका पाँच हज़ार रुपये पड़े हुए हैं, आपको ज़रूरत पड़ी तो आपने निकाल लिए, लेकिन एक महीने के अंदर अंदर आपको उसमें रखने पड़ते हैं। हालांकि हर बैंक में थोड़ा सा अलग अलग टाइम होता है, समय अंतराल होता है कि आपको इस टाइम के बीच में ही ये बैलेंस आपके अकाउंट में होना ज़रूरी होता है। दोस्तों ये था पूरा saving account का। मैंने आपको बता दिया है कि saving account क्या होता है और ये कितने बैलेंस से खुलता है। ठीक है, saving account कोई भी आदमी अपना खुलवा सकता है, लेकिन उसको मिनिमम बैलेंस उसमें रखना ही पड़ता है। अब बात कर लेते हैं zero balance account. तो दोस्तों zero balance account का नाम सुन के ही आपको पता चल गया होगा कि जीरो बैलेंस मतलब कि इस अकाउंट में आपको कोई मिनिमम बैलेंस रखने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो अकाउंट है वो जीरो बैलेंस से भी खुल जाएगा। जो zero balance account होता है वो बीएसडीए के अंतर्गत आता है, मतलब कि बेसिक सेविंग डिपॉजिट अकाउंट। ठीक है, तो इसके अंतर्गत आता है, एक तरह का saving account ही होता है, लेकिन इसमें आपको कोई मेंटेन रखने की जरूरत नहीं है बैलेंस की। आपको इसमें मिनिमम हज़ार रुपये रखने हैं, दो हज़ार रुपये रखने ही रखने हैं। मान लो आपको कभी ज़रूरत पड़ गई आपके कोई बैलेंस की, आपने पूरा अकाउंट जीरो कर दिया, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आपका जो अकाउंट है वो माइनस में नहीं जाएगा। आपको इसमें कोई ऐसी वो नहीं है इसकी टर्म एंड कंडीशन बैंक के द्वारा कि हाँ आपको इसमें इतना बैलेंस रखना ही रखना है। ठीक है, आप इसमें जीरो भी कर सकते हो। और इसके जो अब जब लाभ की बात कर लेते हैं, इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, तो दोस्तों फ़ायदे मैं आपको बता देता हूँ zero balance account के। जैसे कोई सरकारी योजना के अंतर्गत कोई पैसा आता है सरकार के द्वारा, कोई आपदा का पैसा आता है, या जैसे किसान सम्मान निधि योजना का पैसा आता है, या प्रधानमंत्री का कोई योजना चलती है जैसे सरकारी योजना, उसका जो बैलेंस आता है, उसका लाभ आता है, वो zero balance account में ही सबसे पहले आता है। तो दोस्तों zero balance account का एक बहुत अच्छा प्रॉफिट है, इसलिए आप इसे खुलवा सकते हो अपना zero balance account अगर आप खुलवाना चाहते हो। तो दोस्तों zero balance account के लिए ये बढ़िया है। अगर आपकी आर्थिक स्थिति खराब है, मतलब आप एक गरीब वर्ग से आते हो, तो आप एक अपना zero balance account खुलवा सकते हो, क्योंकि zero balance account में जो है आपके पैसे आते रहते हैं। जैसे आप प्रधानमंत्री jan dhan खाता योजना के तहत अकाउंट खुलते हैं, उसमें भी आपका लाभ मिलता है, वो भी zero balance account होते हैं, तो उनमें भी आपको प्रॉफिट मिलता है, तो वो भी zero balance account के अंतर्गत ही आते हैं। तो zero balance account में आपको कोई मिनिमम चार्ज रखने की ज़रूरत नहीं है और सरकार के द्वारा आपको जो है समय समय पर हेल्प मिलती रहती है। अगर कोई सरकारी योजना चल रही है, कुछ भी स्कॉलरशिप आ रही है किसी की, तो वो zero balance account में ही आती है, आपको उसमें कोई मेंटेन रखने की ज़रूरत नहीं है बैलेंस। तो ये एक अच्छा बहुत ही बढ़िया लाभ है zero balance account का, में आपको काफ़ी सहायता भी मिलती है जो सरकार के द्वारा होती है। ठीक है, तो ये बढ़िया अकाउंट है, एक zero balance account आप खुलवा सकते हैं अगर आप एक बिल्कुल गरीब वर्ग के आदमी हो, मतलब आपकी आर्थिक स्थिति इतनी कमज़ोर है कि आपके जो बैलेंस है आपको काफ़ी नीड रहती है, बैलेंस की काफ़ी आवश्यकता रहती है, तो आप एक अच्छा ये अकाउंट खुलवा सकते हो। ठीक है, तो zero balance account के मैंने आपको फ़ायदे बता दिए हैं। तो दोस्तों zero balance account के अगर फ़ायदे हैं तो उसके साथ साथ उसके जुड़े हुए नुकसान भी कुछ हैं, तो उनके ऊपर भी बात कर लेते हैं। दोस्तों जो zero balance account के जो नुकसान है उसमें सबसे पहले मैं आपको बात कर लेते हैं कि इसमें एक लिमिटेशन होती है, मतलब कि आपका जो होता है इस एक अमाउंट होती है फिक्स्ड अमाउंट कि हाँ इसके अंतर्गत ही आपको इसमें इतना ट्रांजैक्शन करना पड़ता है, इसके अंतर्गत ही मतलब इसके नीचे नीचे इतना ट्रांजैक्शन कर सकते हो, इससे ज़्यादा आप इसमें ट्रांजैक्शन नहीं कर सकते हो। तो ठीक है, एक तो ये बड़ा बहुत बड़ा नुकसान है। और साथ ही मैं आपको गिनवा दूँ तो जैसे ओवरड्राफ्ट की सुविधा इसमें नहीं मिलती, आपको चेकबुक की सुविधा नहीं मिलती है, इसमें आपको डेबिट कार्ड की सुविधा आपको इसमें मिल जाती है और एसएमएस चार्ज मतलब एसएमएस की फैसिलिटी भी आपको इसमें मिल जाती है, लेकिन आपको चेकबुक, ओवरड्राफ्ट जैसी सुविधा आपको नहीं मिलती है। तो दोस्तों ये भी एक इसका बहुत बड़ा नुकसान है। और साथ ही आपको इसमें मैंने आपको बता दिया इसमें एक लिमिटेशन होती है, जैसा प्रधानमंत्री jan dhan khata होता है उसमें आप एक साल में एक लाख तक की ही ट्रांजैक्शन कर सकते हो, मतलब उसमें डाल सकते हो, तो मतलब एक लाख तक ही उसमें ट्रांजैक्शन होगा और इससे ज़्यादा आप नहीं कर सकते हो। तो ये इसमें एक बहुत बड़ा नुकसान है। अगर आप ज़्यादा ट्रांजैक्शन करना चाहते हो तो आपके लिए saving account बेस्ट है। वैसे तो जो jan dhan खाते होते हैं ये और जो zero balance account होते हैं ये बेचारे गरीब परिवार ही खुलवाना चाहिए उन्हें, क्योंकि उनके लिए ही ठीक है। सरकार की तरफ से जो हेल्प आती है तो वो गरीब वर्ग के लिए ही की जाती है। लेकिन अगर आपकी आर्थिक स्थिति अच्छी है, आप अच्छा कमाते हो खाते हो, तो आपके लिए ये अकाउंट नहीं है। आप एक saving account अपना खुलवा सकते हो, उसमें अपना बैलेंस अपना रख के सिक्योर कर सकते हो, क्योंकि बैंक से अच्छा तो कहीं बैलेंस सिक्योर होता ही नहीं है। अब प्राइवेट जितनी भी मतलब आप किसी गलत कंपनी में पड़ जाते हो वहाँ पर आपका पैसा डूब जाता है, फिर आप परेशान रहते हो। इसलिए बैंक है, बैंक आपको इंटरेस्ट भी काफ़ी अच्छा दे देता है, लेकिन आपका पैसा तो कम से कम सिक्योर है। इसलिए आप अपना एक बेस्ट saving account खुलवा सकते हो, उसमें अपना पैसा मेंटेन कर सकते हो। zero balance account तो गरीब परिवार के लिए होता ही है और स्टूडेंट के लिए भी होता है, क्योंकि स्टूडेंट की स्कॉलरशिप आती है तो उन्हें भी zero balance account खुलवा लेना चाहिए। दोस्तों zero balance account में आपका जो है एक डेबिट कार्ड का चार्ज भी जाता है। अगर आप डेबिट कार्ड ले लेते हो, मतलब एटीएम कार्ड अगर ले लेते हो zero balance account पे और एसएमएस की सुविधा आप उस पर करवा लेते हो तो उनका चार्ज तो इसमें जाएगा ही जाएगा। लेकिन ये एक अच्छा सुविधा है कि आपका zero balance account है, उसमें आपको कोई मेंटेन रखने की ज़रूरत नहीं है बैलेंस। हालांकि आपने एक हज़ार रुपये जैसे उसमें रखने ही पड़ते हैं, अगर निकाल लिए तो फिर माइनस में चला जाता है, चार्ज कर जाता है, ऐसा कोई झंझट नहीं है, तो इनसे आप बच सकते हो। तो मैंने आपको पूरा बता दिया कि zero balance account क्या होता है और इसके क्या-क्या लाभ हैं और साथ ही इसके क्या-क्या नुकसान हैं। तो आपको उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिली होगी। अगर वीडियो से ज़रा सी भी अच्छी लगी है, हेल्प मिली है, सहायता मिली है, तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। मिलते हैं आपसे एक नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।